चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना न भूलें ताकि नए वीडियो की सूचनाएं आपको मिलती रहें। जय संतोषी मां। दोस्तों, आपका स्वागत है। चलिए जानते हैं आज आपकी राशियों में क्या है और आपका दिन कैसा रहेगा। आज के पंचांग के अनुसार 24 अक्टूबर 2024 दिन गुरुवार है। यह कार्तिक मास के कृष्ण पक्ष की अष्टमी तिथि होगी। पुष्य नक्षत्र दिन के दस बजकर उन्नीस मिनट तक रहेगा। इसके बाद आश्लेषा नक्षत्र का आरंभ होगा। आज का राहु काल, जो कि दिन का सबसे अशुभ समय माना जाता है, दोपहर एक बजकर बाईस मिनट से लेकर दो बजकर चौवन मिनट तक रहेगा। आज कोई अभिजीत मुहूर्त नहीं है। चंद्रमा आज कर्क राशि में संचरित होगा, जबकि सूर्य तुला राशि में उपस्थित रहेंगे। तारीख है 24 अक्टूबर 2024, दिन गुरुवार। आपको दूसरों पर भरोसा करना होगा, चाहे वह आपका कोई करीबी हो या दोस्त। वह आपकी किसी विशेष परियोजना में मदद कर सकता है जो आपके भविष्य पर महत्वपूर्ण असर डालेगा। इसके लिए सबसे जरूरी है कि आप उस व्यक्ति में विश्वास बनाए रखें। आपको अपनी ओर से विश्वास का पहल करना होगा। आज आप किसी पड़ोसी से बातचीत करेंगे, बस उन्हें सुनें। नए व्यक्तिगत या पेशेवर अवसरों का लाभ उठाने का यह सही समय है। यह दिन नियमित कार्यों को पूरा करने और बड़े पैकेज उठाने का भी है। इसमें पूरे महीने का किराया और सामान शामिल है। आज का विषय आंतरिक जागृति है। मन की गहरी आत्मनिर्भर प्रतिक्रियाएं और मानसिक उत्तेजनाएं आपको अपने मूल्यों और प्राथमिकताओं पर ध्यान केंद्रित करने में सहायता करती हैं। आपकी सोच में उदासीनता या चिंता नहीं होनी चाहिए। याद रखें, अपनी अंतः आत्मा को छोड़कर किसी के सामने सिर न झुकाएं। आज का दिन सुखद रहेगा। दिन के पहले हिस्से में आलस्य के कारण कुछ महत्वपूर्ण कार्यों में देरी हो सकती है, लेकिन दिन का दूसरा भाग आपके लिए अनुकूल और अधिक लाभकारी साबित होगा। नौकरी पेशा लोग आज बिना किसी चिंता के आराम से समय बिताएंगे और उनका काम भी सुचारू रूप से चलेगा। उन्हें कोई अच्छी खबर भी मिल सकती है। शाम का समय मनोरंजन में बिताया जाएगा और आज घरेलू जरूरतों पर भी खर्च होगा। आज शुभ अवसर मिलने की संभावना है। यदि स्थान परिवर्तन से संबंधित कोई योजना बन रही है तो उसे कार्यान्वित करने का यह सही समय है। संतान के करियर से जुड़ी प्रतियोगिता परीक्षा में सफलता मिलने से खुशी का माहौल बनेगा। भाइयों के बीच चल रहे विवाद को किसी की मदद से सुलझाने का प्रयास सफल होगा। किसी भी कठिन निर्णय को लागू करते समय आपको अपने काम पर विशेष ध्यान देने की आवश्यकता है। लोगों के विरोध के चलते आप खुद के प्रति नकारात्मक विचार बना सकते हैं। लोगों की नाराजगी को तुरंत दूर करना आपके लिए संभव नहीं है, इसलिए संयम बनाए रखें और सकारात्मक दृष्टिकोण अपनाएं।
काम से संबंधित नियमों की अनदेखी करने से समस्याएं उत्पन्न हो सकती हैं। आपका पार्टनर हर संभव तरीके से आपकी मदद करेगा। आज एक दूसरे की अपेक्षाओं को समझने की कोशिश करें। शारीरिक कमजोरी के कारण पैरों में दर्द हो सकता है। आज अनावश्यक खर्चे होंगे और दिखावे में भी व्यय बढ़ सकता है। घर में मरम्मत के काम की संभावना है। दोपहर का समय अनुकूल नहीं रहेगा, इसलिए विवादों से दूर रहने और उलझनों से बचने की कोशिश करें। जोखिम भरे कार्यों से दूर रहें। शाम का समय आपके पक्ष में रहेगा और आज किसी मनोरंजन कार्यक्रम में शामिल होने का भी अवसर मिलेगा। आपको अपने आसपास के लोगों से सावधान रहना होगा, क्योंकि आप किसी मनोरंजन कार्यक्रम में भाग ले सकते हैं। आपको संतान पक्ष से कोई खुशखबरी सुनने की संभावना है। हालांकि आपकी सेहत में थोड़ी गिरावट आ सकती है, जिससे आपको समस्या हो सकती है। किसी काम में गड़बड़ी होने से आप परेशान रह सकते हैं, लेकिन माता-पिता के आशीर्वाद से आपका कोई रुका हुआ काम पूरा हो सकता है। आप संतान के भविष्य के लिए बड़ा निवेश भी कर सकते हैं। आय और व्यय में उचित सामंजस्य बनाए रखना आवश्यक है और फिजूल खर्ची पर नियंत्रण रखना जरूरी है। घर के किसी वरिष्ठ सदस्य की स्वास्थ्य संबंधी समस्या से कुछ महत्वपूर्ण कार्य भी रुक सकते हैं। विद्यार्थियों को अपनी पढ़ाई पर ध्यान केंद्रित करना चाहिए। अब बात करते हैं लव लाइफ की। आपके प्रति भावनात्मक सहयोग आपकी कार्य क्षमता को नई दिशा देगा। प्रेम संबंधों से दूरी बनाए रखें। आपका साथी आपको चौंका सकता है। लालसा और अकेलेपन का आज अंत होगा। आप अपने रिश्ते में एक कदम आगे बढ़ाना चाहते हैं, लेकिन इस बारे में अपने साथी से विचार विमर्श करें, क्योंकि यह महत्वपूर्ण है। जल्दबाजी से बचें, क्योंकि यह प्यार आपकी मेहनत और अथक प्रयासों का परिणाम है। आपके साथी के चारों ओर कुछ साजिशों की गंध आ रही है। यदि आपके साथी दूर हैं तो आप अकेलापन महसूस कर सकते हैं, लेकिन संचार के साधनों या पत्रों के माध्यम से उनसे संपर्क में रहें। इस समय संगीत, नृत्य, फोटोग्राफी या प्रदर्शन कला आपके लिए आकर्षण का स्रोत है। अगर आप सिंगल हैं तो मिलने के लिए तैयार हो जाएं। आप हमेशा अपनी गलतियों को सुधारने की कोशिश करते हैं और आज आप नए कार्यों की शुरुआत करने के लिए तत्पर हैं। अपने दिल की बातों को अपने साथी के साथ साझा करें और निश्चिंत रहें। कोई भी समस्या आपको लंबे समय तक परेशान नहीं कर सकती। गलतफहमियों को अपने प्यार के बीच में न आने दें। अब बात करते हैं करियर की। आपका पेशेवर जीवन शानदार है, जहां आप साहस के साथ अपने प्रदर्शन को बेहतरीन बना रहे हैं। अतिरिक्त धन कमाने की अपनी इच्छाओं को फ्रीलांसिंग या कला के प्रदर्शन के जरिए पूरा कर सकते हैं।
घरेलू काम जैसे नल का लीक होना या अवरोध या निष्क्रिय बिजली के उपकरणों को सुधारना भी आपकी जिम्मेदारी है। इस समय आंतरिक जागृति आपके जीवन की प्राथमिकता है। आज आप अपने बारे में अनिश्चितता महसूस कर रहे हैं, इसलिए आपको सलाह दी जाती है कि कोई बड़ा निर्णय लेने से बचें। यह आपके व्यक्तिगत लक्ष्यों या उद्देश्यों के मूल्यांकन और संशोधन का सही समय है। अपने सोचने के तरीके में बदलाव करके आप जीवन में सुधार ला सकते हैं। आप इस समय परिस्थितियों के गहरे अर्थ को समझने की कोशिश करेंगे और हाल ही में किए गए कार्यों की समीक्षा करेंगे। साथ ही अपने काम को और बेहतर बनाने के तरीकों पर विचार करेंगे। हालांकि वित्तीय प्रबंधन आपके लिए चुनौतीपूर्ण साबित हो सकता है, लेकिन धन संचय करना आपके लिए मुश्किल हो सकता है। व्यवसाय में कुछ नए अनुबंध और परियोजनाएं प्राप्त होंगी, लेकिन निवेश से संबंधित किसी भी निर्णय को लेते समय सतर्क रहना आवश्यक है, क्योंकि नुकसान होने की आशंका बनी हुई है। इस समय वर्तमान गतिविधियों पर ध्यान केंद्रित रखें। सरकारी कर्मचारी अपने काम से बाहर संतुष्ट रहेंगे। अब बात करते हैं सेहत की। आज आपकी ऊर्जा और स्टेमिना दोनों ही कम रहेंगे, जो आपके पिछले दिनों की स्वास्थ्य की उपेक्षा के कारण स्वाभाविक है। यदि आपको अधिक मेहनत करनी है तो आपको अपने शरीर का भी अच्छे से ध्यान रखना चाहिए और आराम भी करना चाहिए। अपनी शारीरिक सीमाओं को समझते हुए आराम करना जरूरी है। बिना आराम किए अधिक मेहनत करके आप अपनी सेहत को नुकसान पहुंचा सकते हैं। अगर आप बीमा से जुड़ी किसी योजना पर विचार कर रहे हैं तो आज का दिन इसके लिए सही है। साथ ही आज कानूनी सेवाओं का लाभ उठाना या किसी कानूनी मुद्दे पर निर्णय लेना आपकी राशि के लिए शुभ रहेगा। यदि आप किसी निवेश की योजना बना रहे हैं तो आज का दिन आपके लिए विशेष रूप से लाभकारी साबित हो सकता है। घर खरीदने या होम लोन लेने का विचार भी आज आपकी राशि के अनुसार सही दिशा में आगे बढ़ाएगा। यदि आप अपने करियर को बढ़ावा देने के लिए ऑनलाइन शिक्षा में निवेश करने का सोच रहे हैं तो आज का दिन आपके लिए बहुत अच्छा है। इसके अतिरिक्त क्रेडिट कार्ड लेने या उसका उपयोग करने का समय आज आपकी राशि के लिए लाभकारी रहेगा। यदि आप रियल एस्टेट में निवेश करने का विचार कर रहे हैं तो आज का दिन विशेष रूप से शुभ है। आपके व्यवसाय के लिए नया सॉफ्टवेयर खरीदने का समय भी सही है और इससे आपको आगे बढ़ने के अवसर मिल सकते हैं। साथ ही आज का राशिफल यह भी कहता है कि क्रिप्टोकरेंसी में निवेश करने से आपको लाभ हो सकता है।
स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से भी आज का दिन शुभ है। आपकी राशि के अनुसार स्वास्थ्य और फिटनेस पर ध्यान देने से आपको सकारात्मक परिणाम मिलेंगे। ई कॉमर्स में कोई नया कदम उठाने का भी आज का समय अनुकूल है। अपनी राशि के अनुसार व्यक्तिगत वित्त की योजना बनाकर आप धन लाभ प्राप्त कर सकते हैं। यदि आप किसी तकनीकी उत्पाद की समीक्षा पढ़ने या खरीदने का सोच रहे हैं तो आज का दिन इसके लिए बहुत अच्छा है। लग्जरी वस्त्रों की खरीदारी के लिए भी आज का दिन आपकी राशि के लिए शुभ है। यदि आप अपने व्यवसाय को बढ़ाने के लिए बिजनेस कंसल्टिंग की सलाह लेना चाहते हैं तो यह निर्णय आज आपकी राशि के लिए सकारात्मक साबित हो सकता है। इसके अलावा यदि आप किसी लग्जरी यात्रा की योजना बना रहे हैं तो आज का दिन आपके लिए अनुकूल है। किसी भी प्रकार का लोन लेने का विचार कर रहे हैं तो आज का समय इसके लिए बिल्कुल सही है। यदि आप अपने व्यवसाय के लिए डिजिटल मार्केटिंग की कोई नई रणनीति अपनाने का विचार कर रहे हैं तो यह दिन आपकी राशि के लिए सफलता का संकेत दे रहा है। साइबर सुरक्षा में निवेश करना आज आपकी राशि के लिए लाभकारी रहेगा और यदि आप किसी नई वेब होस्टिंग सेवा की खोज में हैं तो आज का दिन इसके लिए शुभ है। आज का उपाय यह है कि आप गरीबों या ब्राह्मणों को पीले चने, पीली मिठाई और हल्दी का दान करें। इससे बृहस्पति के दोष दूर होते हैं। जीवन में हमेशा सकारात्मक सोच के साथ आगे बढ़ते रहें और आपका दिन शुभ हो।